Hello दोस्तों, रिसेंटली यूनाइटेड किंगडम की intelligence cyber and security agency government communications headquarters GCHQ के चीफ जेरेमी फ्लेमिंग ने दुनिया भर को चेतावनी देते हुए कहा कि आज ग्लोबल सिक्योरिटी के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है वो है राइज ऑफ China. और ये बात वो तब कह रहे हैं जब यूरोप के अंदर वॉर चल रहा है एंड russia यूरोप के लिए सबसे बड़ी थ्रेट होना चाहिए। यहाँ पे जेरेमी फ्लेमिंग ने कहा कि China अपनी इकोनॉमिकल एंड टेक्नोलॉजिकल डोमिनेंस को यूज कर रहा है इंटरनेशनल सिक्योरिटी के रूल्स को रिवराइट करने के लिए। Not only this, उन्होंने ये भी कहा China की कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो यूज कर रही है टेक्नोलॉजिकल सिस्टम्स को अपने पॉलिटिकल एंड स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए। आप यहाँ पे वियॉन का एक कटआउट देख सकते हैं। China's use of technology is a threat to global security, warns UK spy chief. Not only this, the Hindu ने उनके स्टेटमेंट को कवर किया। Fear driving China's technological manipulation poses threat to all, says UK spy chief. Manipulation of technology. China उस इंसान की तरह है जिसके पास सारी शक्तियां हैं एंड जिसको बाकी लोगों से डर है। बाकी लोग यहाँ पे Chinese people and democratic systems हैं एंड ये इंसान अपनी इन शक्तियों का इस्तेमाल करेगा अपने को डिफेंड करने के लिए। एंड जेरेमी फ्लेमिंग का कहना है कि China इसीलिए technology को इस तरीके से मैनिपुलेट कर रहा है कि उसके जो मेलाइंड इंटरेस्ट हैं, उसके जो नैरो इंटरेस्ट हैं, वो अच्छे से उन्हें प्रोटेक्ट कर पाए। And this is a threat for all of us. हम देखते हैं कि आखिर वो किन थ्रेट्स की बात कर रहे हैं, किन टेक्नोलॉजिकल मैनिपुलेशंस की बात कर रहे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले I am Sonpriya and मैं Testbook के प्लेटफॉर्म पे आपकी हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर की क्लासेस लेती हूँ। This is my Telegram ID Sonpriya ma'am Testbook, आप यहाँ पे मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, Testbook 11th और 12th अक्टूबर को एक स्पेशल सेल लेके आया था, यानी आज इसका लास्ट डे है, जहां पे अगर आप हमारा 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन पैकेज खरीदते हैं तो आपको अनदर 12 मंथ्स के लिए सुपर कोचिंग IAS का प्लेटफॉर्म फ्रीली एक्सेसिबल होगा। एंड साथ ही साथ में हमारा कोर्स जो वैसे 36,000 रुपीज पर ईयर का है, अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं तो आपको इस पर 25% से भी ज़्यादा ऑफ मिलेगा एंड ये कोर्स आपको केवल 25,000 रुपीज के अंदर मिल जाएगा पूरे 12 महीने के लिए। और आज अगर आप खरीदते हो तो 2 साल के लिए 25,000 रुपये आपको केवल पे करने हैं। सुपर कोचिंग में हम लोग आपको कंप्लीट प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी करवा रहे हैं। Video courses, mock test, study notes, daily live classes, mains answer writing feedback sessions, everything. And we all take your live classes. So if you are planning to join super coaching, join it today and start your preparation.
दोस्तों, बात करते हैं जेरेमी फ्लेमिंग जो हैं वो किन टेक्नोलॉजीज की बात कर रहे हैं। शायद आप जानते होंगे china का जीपीएस सिस्टम, नेविगेशन सिस्टम है बाइडू। जेरेमी फ्लेमिंग का कहना है कि चाइनीज अथॉरिटीज इस बाइडू सिस्टम को न केवल यूज करती है चाइनीज सिटीजन्स एंड china के अंदर जो लोग रह रहे हैं उनके ऊपर निगरानी रखने के लिए, बल्कि साथ ही साथ में बाइडू को यूज किया जा सकता है बाकी कंट्रीज की सैटेलाइट्स को किल करने के लिए स्पेस के अंदर, एंड क्रिटिकल टाइम्स में बाकी कंट्रीज की नेविगेशन कैपेबिलिटीज को एक तरीके से निरस्त किया जा सकता है। A very strong allegation on China. Not only this, उन्होंने ये भी कहा कि china ने जिस डिजिटल करेंसी की बात की है ई युआन, ये न केवल चाइनीज लोगों के ऊपर तेजी से नजर रखने के लिए किया गया है। आप फाइनेंशियल टाइम्स का हेडलाइन यहाँ पे देख सकते हैं, virtual control the agenda behind China's new digital currency. यानी अगर चाइनीज लोग इस करेंसी को यूज करते हैं तो पीपल्स बैंक ऑफ china जो है वो हर ट्रांजैक्शन पे नजर रख पाएगा। इसके साथ ही साथ में इसके लिए ग्लोबल इम्प्लीकेशंस भी हैं। कैसे? आप जानते हैं russia यूक्रेन का वॉर चल रहा है, वेस्टर्न कंट्रीज ने russia के ऊपर बहुत सारे सैंक्शंस लगाए, ऐसे ही ईरान के ऊपर भी सैंक्शंस लगाए गए। यानी आजकल फाइनेंशियल सैंक्शंस लगाए जाते हैं कंट्रीज के ऊपर ताकि उनको लाइन पे लाया जा सके। बट china जब से डिजिटल करेंसी यूज करने लगेगा तब से वेस्टर्न कंट्रीज के लिए डिफिकल्ट हो जाएगा china के ऊपर ऐसे सैंक्शंस लगाना, एंड china फिर अपनी मनमानी कर सकता है, वो एकदम बेलगाम घोड़े की तरह हो जाएगा। आप यहाँ पे फॉर्च्यून का आर्टिकल देख सकते हैं, Why China's digital currency is a wake up call for US. US जो china का अब सबसे बड़ा राइवल है उसके लिए ये बहुत बड़ी थ्रेट है। सिमिलरली जापानीज टाइम्स ने भी इसको कवर किया। UK spy chief says China's digital currency could help evade sanctions. So digital currency के ग्लोबल इम्प्लीकेशंस भी हैं। They will empower China more. ये उस इविल इंसान की तरह है जिसके पास शक्तियां तेजी से बढ़ती जा रही हैं और उन शक्तियों को वह इस्तेमाल कर सकता है बाकी लोगों को तबाह करने के लिए। आगे बात करते हैं, यहाँ पे बात की गई कि china बहुत तेजी से अपनी स्पेस कैपेबिलिटीज को डेवलप कर रहे हैं, specially anti satellite systems. Anti satellite systems अगर मैं आपको सिंपल भाषा में समझाऊं तो वो सिस्टम्स हैं जो बाकी देशों की सैटेलाइट्स को मार गिरा सकते हैं, space war की तरफ हमें ले जा सकते हैं। दुनिया भर में केवल 4 कंट्रीज ने इस technology को डेमोन्स्ट्रेट किया है, US, Russia, China and recently India ने।
इंडिया का मिशन शक्ति। यहाँ पे जेरेमी फ्लेमिंग का कहना है कि China एंटी सैटेलाइट सिस्टम्स को न केवल तेजी से डेवलप कर रहा है, बल्कि जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था, बाइडू जो नेविगेशन सिस्टम है उसको China ऑल्टर करके बाकी कंट्रीज के नेविगेशन सिस्टम को एक तरीके से डिस्ट्रॉय कर सकता है। China इसके अंदर तेजी से डेवलपमेंट कर रहा है। आप यूरेशियन टाइम्स का एक हेडलाइन देख सकते हैं जो कि अक्टूबर 23, 2021 का है। China says its new anti-satellite missile can not only melt down enemy satellites but also capture them into the orbit. कि हम दूसरी कंट्रीज की जो सैटेलाइट्स हैं उनको ना एक सिस्टमेटिक तरीके से धीरे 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 खत्म कर सकते हैं, बल्कि साथ ही में हम उनको उनके ऑर्बिट में कैप्चर कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं। वैसे technology अच्छी है, अगर आप किसी और सैटेलाइट को कैप्चर कर सकते हैं तो उसको रिफ्यूल करना, उसको एक तरीके से रिपेयर करना आसान हो जाएगा। बट शक्ति यहाँ पे एक बुरे इंसान यानी China के पास है और China इसको दूसरी कंट्रीज के अगेंस्ट इन कंट्रीज के इंटरेस्ट को हर्ट करने के लिए यूज कर सकती है, इंक्लूडिंग इंडिया। सो इसीलिए जेरेमी फ्लेमिंग जो है वो China की स्पेस टेक्नोलॉजीज एंड जिस तरीके से China स्पेस के अंदर तेजी से आगे बढ़ रहे हैं उसको एक ग्लोबल थ्रेट बता रहे हैं। यहाँ पे China ने ground based mobile laser weapons design किए हैं। लेजर technology के थ्रू आप लोअर अर्थ ऑर्बिट्स के अंदर जो सैटेलाइट्स हैं उनको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। Radio frequency jammers, microwave weapons and hunter killer satellites, China ये सब कुछ डेवलप कर रहा है एंड पॉसिबिलिटी है कि कॉन्फ्लिक्ट के दौरान वो यूज कर सकते हैं बाकी countries, western countries, India as well as other countries, and definitely they are a global security threat. इसके आगे जेरेमी फ्लेमिंग जो हैं उन्होंने एंटी सैटेलाइट technology के बारे में जो बात की वो बहुत सारे न्यूज़पेपर्स ने पहले भी कवर किया है। You can go through this headlines. इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो उन्होंने कहा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में कि China अपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बहुत तेजी से डेवलप कर रहा है और यहाँ पे वो साइबर डेटा या तो जो हैक के थ्रू या इसकी कंपनीज दुनिया भर के देशों में जो साइबर डेटा कलेक्ट कर रही है उसकी तरह तेजी से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में यूएस को भी पीछे छोड़ता जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को China यूज कर रहा है अपनी मिलिट्री स्ट्रेंथ को बढ़ाने के लिए। आप एशियन टाइम्स का एक कटआउट देख सकते हैं।
अगस्त 19, 2021 का। China aims to augment its military strength using artificial intelligence. Not only this, China बहुत तेजी से बायोटेक्नोलॉजी, जेनेटिक इंजीनियरिंग इत्यादि को यूज कर रहा है अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट एंड अपने एजेंडा को फुलफिल करने के लिए। यहाँ पे बात करते हैं, न्यूयॉर्क टाइम्स का एक न्यूज़पेपर है, US warns of efforts by China to collect genetic data. US दुनिया भर की कंट्रीज को बता रहा है कि चाइनीज कंपनीज सीक्रेट मैनर में जेनेटिक डेटा जो है उसको कलेक्ट कर रही हैं। एक और हेडलाइन आप यहाँ देख सकते हैं, prenatal test developed with Chinese military stores gene data of millions of women. यानी चाइनीज मिलिट्री की हेल्प से जो प्रीनेटल टेस्ट डेवलप किया गया है वो आपको बिना पता किए आपका पूरा जेनेटिक डेटा जो है उसको कलेक्ट कर सकता है। ये यूएस में एक बहुत बड़ा थ्रेट बन चुका है, क्योंकि यूएस की एजेंसीज ने ही कहा है कि more than 8 million women globally have taken the BGI test which the US sees as a national security threat. सोचिए, cyber data, artificial intelligence and biotechnology, इन तीनों का कॉम्बिनेशन एक इविल पावर के हाथ में, it can wreak havoc, वो दुनिया भर में तबाही मचा सकता है। So in this manner China is increasingly becoming a threat to the global security. Not only this, China बाकी सेक्टर्स के अंदर भी अपने defence missile systems, defence technology में भी बहुत तेजी से डेवलपमेंट कर रहा है। China unveils terminator of drones that threatens to make stealth jets obsolete. बहुत तेजी से डिफेंस technology को डेवलप किया जा रहा है और यही जेरेमी फ्लेमिंग दुनिया को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम डेमोक्रेटिक कंट्रीज को इंटरनेशनल रूल्स जो हैं उनको टाइटन अप करना चाहिए, ताकि china जैसे इविल पावर्स जो हैं इन technology का गलत इस्तेमाल ना कर पाएं और ग्लोबल सिक्योरिटी जो है उसे हम मजबूत रख पाएं, ह्यूमन काइंड जो है उसे हम बचा पाएं। सो मैं कंक्लूड करना चाहूंगी जेरेमी फ्लेमिंग की ही एक लाइन से जो काफी एनलाइटिंग है। Technology has become not just an area for opportunity, for competition, for collaboration. केवल अवसर नहीं दे रही है, केवल आपको डेवलपमेंट की तरफ नहीं ले जा रही है, कंपटीशन नहीं बढ़ा रही है कंट्रीज के बीच में, बल्कि साथ ही साथ में it has become a battle ground for control, for values and for influence. जिसके पास जैसी technology है वो उसे कैसे इस्तेमाल करेगा ये डिपेंड करता है उसके सिक्योरिटी, उसके स्ट्रेटेजिक एंड उसकी पॉलिटिकल इंटेंशंस पे। So we need to guard the technology very very protectively.
Thank you so much. Hope आपको पूरा इशू समझ में आया होगा। अगर आपको इशू पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Do like the video, share it with your family and friends and supporters. Thank you so much.